हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूं राज और आप देख रहे हैं aonetuition। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास टेंथ seba बोर्ड की social science की economics पार्ट से पहली लेसन जिसका नाम है money and banking. इस वीडियो में मैं आप लोगों को चैप्टर का समरी दूंगा, साथ ही साथ जो क्वेश्चन आंसर्स है वो बताऊंगा और mcqs और वेरी शॉर्ट क्वेश्चन जो कि एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको भी बता दूंगा। बस आपको करना क्या है, वीडियो को एंड तक देखना है। कोई भी डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना, या फिर आप मुझे Instagram पे भी फॉलो करके पूछ सकते हैं। Instagram का लिंक आप लोगों को मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए फटाफट देर ना करते हुए इस वीडियो को पहले स्टार्ट करते हैं। तो इस चैप्टर का नाम है money and banking. तो इसका जो है ना सबसे पहले हम लोग समरी देखते हैं। समरी देखेंगे तो ही हम लोग को पता लगेगा कि इस चैप्टर में है क्या, उसके बाद हम लोग क्वेश्चन आंसर्स पे आएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे सबसे पहले बटर सिस्टम के बारे में है इस चैप्टर में। तो बटर सिस्टम एक्चुअली में है क्या, तो बटर सिस्टम में क्या होता था, जब भी जब मनी का इन्वेंशन नहीं हुआ था, मनी डिस्कवर नहीं हुआ था, तब हम चीज़ों को किस तरीके से एक्सचेंज किया करते थे। तब जो है ना हम एक गुड्स को दूसरे गुड्स से हम लोग एक्सचेंज कर लिया करते थे, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, बटर सिस्टम कहते हैं। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट में बताया गया है क्या, ड्यू टू इनहेरिटेंस डेफिशिएंसी, क्योंकि जो है ना बटर सिस्टम में बहुत सारे प्रॉब्लम्स था और उस प्रॉब्लम्स को ओवरकम करने के लिए मनी का ग्रेजुअली डिस्कवरी हुआ या फिर इन्वेंशन हुआ, आप कह सकते हो, ठीक है। उसके बाद जो है ना मनी के जितने भी एडवांटेजेस थे उसने आउटकम यानी कि बटर सिस्टम को बाहर का रास्ता दिखा दिया। दूसरा जो है हमारा, तीसरा जो हमारा पॉइंट है, मनी के चार फंक्शंस के बारे में इस चैप्टर में बताया गया। सबसे पहला जो हमारा फंक्शन है वो है मीडियम ऑफ एक्सचेंज, दूसरा मेजर्स ऑफ वैल्यू, तीसरा स्टैंडर्ड ऑफ डिफर्ड पेमेंट और चौथा जो है हमारा स्टोर ऑफ वैल्यू। तो ये चार फंक्शंस के बारे में हम लोग को इस चैप्टर में आगे पढ़ने को मिलेगा या फिर क्वेश्चन आंसर्स में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। मनी, मनी को ब्रॉडली दो भागों में क्लासीफाई किया गया, money of account and proper. उसके बाद बैंक्स के बारे में है इस चैप्टर में। बैंक इस बैंक क्या एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो कि एक्सेप्ट करता है डिपॉजिट और ग्रांट, लोन ग्रांट करते हैं। उसके बाद सेंट्रल बैंक के बारे में है। सेंट्रल बैंक एपेक्स बैंक है यानी कि सुप्रीम इंस्टीट्यूशन है और ये मोनोपोली एंजॉय करता है नोट इशू करने में। जितने भी करेंसी नोट्स है वन रुपी को छोड़ के सारे जो है ना वो सेंट्रल बैंक के द्वारा इशू किया जाता है और सारे कॉइन्स और वन रुपी नोट वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इशू किए जाते हैं। उसके बाद कमर्शियल बैंक्स के बारे में, जिस तरीके से आरबीआई जो है ना कमर्शियल बैंक को लोन देता है, पैसे देता है, उसी तरीके से कमर्शियल बैंक भी जो है ना हमें बहुत सारे फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाता है, जैसे कि एक्सेप्ट डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है, लोन देता है हमें, लॉकर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाता है और भी बहुत सारे ऐसे फंक्शंस हैं, आगे हम लोग क्वेश्चन में पढ़ेंगे। आईडीबीआई के बारे में है। आईडीबीआई यानी कि देखो ये जो है ना इंडस्ट्रियल फैक्ट्रीज, इंडस्ट्रीज़ को बढ़ावा देने के लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करवाता है। उसके बाद आरआरबी, आरआरबी क्या करता है, लोकल लेवल पे लोन देता है, एडवांसेस देता है कम से कम ब्याज दरों पे, ताकि रूरल एरिया जो है ना वो डेवलप कर सके। नाबार्ड ये स्पेशली एग्रीकल्चर बैंक है, पर रूरल एरिया में प्रोडक्शन ताकि एग्रीकल्चर बहुत अच्छा हो सके तो उनको लोन देने का काम ये करते हैं। सिडबी, तो इनका काम क्या है, इनका काम है टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन या फिर मॉडर्नाइजेशन ऑफ स्मॉल इंडस्ट्रीज, तो इनको बढ़ाने में ये काम करता है।
और लास्ट टॉपिक जो है हमारे इस चैप्टर का वो है एन बी एफ आई, यानी कि इनके पास banking लाइसेंस तो नहीं होते, लेकिन फिर भी ये लोग डिपॉजिट एक्सेप्ट करते हैं इन्वेस्टर से और ग्रांट करते हैं लोन जिनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है। इस तरीके से जो है ना ये चैप्टर में ये सब सारी चीज़ें हम लोग को पढ़ने को मिलेगा। फिर अभी हम लोग जो है ना डिस्कस करेंगे तो कुछ टॉपिक्स, कुछ टॉपिक्स मतलब क्या, कुछ बेसिक टर्म्स क्लियर होने बहुत ज़रूरी है आपको, तभी जाके ये चैप्टर समझ में आएगा आपको। जैसे कि डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट। अब डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट क्या है, देखो जब बटर सिस्टम होता था ना तो यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता था। अगर मान लो कि आपके पास पेन है, ठीक है, आपके पास पेन है, लेकिन आपके पेन के बदले आपको जो है ना शूज़ चाहिए, तो आपको ऐसे इंसान को ढूंढना पड़ेगा जिसके पास जो है ना वो शूज़ है और वो शूज़ दे के पेन लेना चाहता है। तो आपके पास जो है उसको चाहिए और उसके पास जो है आपको चाहिए, तभी जाके वो हो सकता है पूरा। तो इसलिए उसको डबल कोइंसिडेंट कहा गया है। इसमें बहुत सारा प्रॉब्लम आता था। दूसरा यहाँ पे एनिमल money के बारे में बताया गया है, तो एनिमल्स को एक्सचेंज करके जो है ना as a medium of exchange चीज़ें एक्सचेंज किया जाता है। मेटल money, मेटलिक money यानी यानी गोल्ड सिल्वर है ना, ये सब सारे इस्तेमाल किए जाते हैं। कॉइन्स तो आपको पता ही होगा, पेपर money भी। तो ये सब कुछ कुछ बहुत तरीके के money है जो कि आप लोगों को नॉर्मली पता है, मैं वो सब बताता हूँ जो कि आप लोगों को नहीं पता है। जैसे लीगल टेंडर money बहुत इंपॉर्टेंट है। लीगल टेंडर money का मतलब क्या होता है, देखो हर देश में एक लीगल टेंडर money होता है। जैसे कि हमारे देश में इंडियन रुपी एक लीगल टेंडर money है। अब इसको ना कोई रिफ्यूज़ नहीं कर सकता है लेने से, है ना, इसको, क्योंकि ये गवर्नमेंट के द्वारा, आरबीआई के द्वारा ऑथराइज्ड है। अब यहाँ पे भी ये लीगल टेंडर money भी ना दो तरीके के होते हैं। एक हो गया हमारा लिमिटेड लीगल टेंडर money, यानी कि कॉइन्स। कॉइन्स जो है ना आप बहुत ज़्यादा मात्रा में ना किसी को दे सकते हो ना किसी को लोगे। अगर आपको दो लाख रुपए का कोई कॉइन दे दे तो आप लोगे क्या? नहीं लोगे। आप अगर किसी को दोगे तो वो कोई लेगा क्या? तो नहीं लेगा। तो कॉइन्स को ना लिमिटेड लीगल टेंडर money में रखा गया है और पेपर जो करेंसीज है उनको अनलिमिटेड लीगल टेंडर money में रखा गया है। यानी कि पेपर का नोट आपको करोड़ों रुपया कोई दे दे तो आप ले लोगे, आप किसी को दोगे तो वो ले लेगा, ठीक है। इस तरीके जो है ना लिमिटेड लीगल टेंडर money और अनलिमिटेड लीगल टेंडर money. फिर token money, cheque money, standard money, ये सब सारे money आप लोगों को इतने तरीके के money मिल जाएगा। उसके बाद सेंट्रल बैंक के बारे में आप लोग को मैंने पहले बता दिया, ये सुप्रीम अथॉरिटी है जो करेंसी नोट इशू करता है, बैंकर्स बैंक है ना, economics में आप लोगों ने पढ़ा होगा ऑलरेडी। फिर कमर्शियल बैंक के बारे में है। अब ना क्वेश्चन इसको डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बटर सिस्टम क्या है। बटर सिस्टम, तो बटर सिस्टम में क्या होता था, कमोडिटी को कमोडिटी से एक्सचेंज किया जाता था। Commodities are directly exchange against the commodities. एक चीज़ को दूसरी चीज़ से एक्सचेंज कर लिया जाता है। जैसे कि पेन को पेपर से, पेपर को पेन से एक्सचेंज कर लिया जाता है, काउ को गॉड से, गॉड को काउ से एक्सचेंज कर लिया जाता है। फिर money क्या है, money का मतलब है anything that is generally acceptable as a medium of exchange. कोई भी चीज़ जो कि मीडियम ऑफ एक्सचेंज के तौर पे एक्सेप्ट कर लिया जाए उसी को हम लोग money कह सकते हैं। Mention one important functions of money, एक इंपॉर्टेंट फंक्शन बना दो, बता दो money का। तो money क्या है तुम्हारा as a medium of exchange, तो यही सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन हो गया। और भी इंपॉर्टेंट फंक्शन है उसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे। Give one example of non legal tender money. Non legal tender money cheque one, one of the example है। रिप्रेजेंटेटिव पेपर money, तो रिप्रेजेंटेटिव पेपर money क्या है तुम्हारा, तो रिप्रेजेंटेटिव पेपर money का मतलब ये है कि सिंबॉलिक money है which is capable of conversion इनटू गोल्ड और silver of equivalent, equivalent value पे हम लोग क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। बैंक क्या है, तो बैंक एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो कि एक्सेप्ट करता है डिपॉजिट और लोन को क्या करता है, एडवांस करता है, ग्रांट लोन एडवांस करता है। उसके बाद आरबीआई के बारे में बताया गया कि जो कि अपेक्स अथॉरिटी है हमारे देश का, तो हर देश में एक रिजर्व बैंक होता है जिसे हम लोग सेंट्रल बैंक भी कहते हैं, तो हमारे देश में 1935 में ये स्टेब्लिश किया गया था। उसके बाद पूछा जा रहा है व्हाट इज़ करंट डिपॉजिट, तो करंट डिपॉजिट क्या है, तो करंट डिपॉजिट का मतलब है सेविंग अकाउंट में, आ, समझ लो कि सेविंग अकाउंट में जिस तरीके से हम लोग पैसा जमा करते हैं और विड्रॉ कर सकते हैं किसी भी टाइम पे, तो उसे हम लोग करंट डिपॉजिट कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन टाइप में क्या है हमारा, how does the lack of double coincidence of wants create problem in barter system. तो बटर सिस्टम में डबल कोइंसिडेंस किस तरीके से प्रॉब्लम क्रिएट करता था, जैसे मैंने आप लोगों को पहले समझाया, जैसे कि मान लो कि आपके पास क्या है, पेन है, है ना, आपको चाहिए क्या, पेपर चाहिए, ठीक है। तो आपके पास पेन है, आपको चाहिए पेपर, तो आपको ऐसा इंसान ढूंढना पड़ेगा जिसके पास पेपर हो और उसको चाहिए पेन, तो आप क्या उसको पेन दे दोगे, वो आपको पेपर दे देगा। तो ऐसा ढूंढना बहुत मुश्किल होता था। ऐसा भी तो हो सकता है जिसके पास पेपर है उसको पेन नहीं चाहिए, उसको वेजिटेबल्स चाहिए, तो फिर तो ये काम नहीं करेगा। इसलिए देखो आपको जो चाहिए उसके पास होना चाहिए और उसके पास जो है आपको चाहिए होता है, तो दोनों एक्सचेंज होना चाहिए। इसी को कहते हैं डबल कोइंसिडेंस, और ये ढूंढ पाना बहुत मुश्किल था उस समय, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता था। उसके बाद है what is mean by store of value. Store value का मतलब क्या है, देखो मनी को हम लोग क्या कर सकते हैं, मनी आया ही इसलिए था ताकि मनी को हम लोग स्टोर कर सकते हैं। Money can be store because it is durable in nature. Money durable in nature है, लेकिन पहले ज़माने में क्या होता था, चीज़ों को हम लोग स्टोर नहीं कर पाते थे, है ना, फ्यूचर यूज़ के लिए। तो उसको इसका मतलब स्टोर वैल्यू कितना इंपॉर्टेंट फंक्शन है ना। Which characteristics of money is one of the most important and one and why. Money का सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक बताओ और वाई क्यों है वो। तो मनी का सबसे इंपॉर्टेंट जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो है जनरली एक्सेप्टेबल। जनरली एक्सेप्टेबल का मतलब क्या, हर कोई एक्सेप्ट करता है। मनी एज ए सर्व करते हैं मीडियम ऑफ एक्सचेंज, क्योंकि देखो ये रेडिली एक्सेप्ट किया जाता है by general public without any hesitation. किसी भी प्रकार का सोच अच्छा मतलब क्या बोलता है, असंकोच मन में रखे बिना जो है ना लोग एक्सेप्ट कर लेते हैं। उसके बाद लिक्विडिटी ऑफ मनी का मतलब क्या है, लिक्विडिटी ऑफ मनी का मतलब क्या है, देखो किसी चीज़ को जब हम लोग इमीडिएटली या फिर आसानी से या फिर जब मर्जी तब अगर कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं उसको हम लोग कहते हैं लिक्विड मनी, ठीक है। जैसे कि beside money other liquid asset क्या है, लैंड, सिल्वर, गोल्ड, है ना, ये सब सारी चीज़ों को हम लोग क्या कर सकते हैं, आसानी से हम लोग कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं। कॉमर्स में पढ़ाया जाता है, आगे जब चल चल के पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि कैश, बैंक और मार्केटेबल सिक्योरिटीज़ ये सब सारे क्या होते हैं, लिक्विड होते हैं, लिक्विड एसेट्स होते हैं। उसके बाद why money is the common unit of measurement of the value of goods and services, explain करना है इसको। फिर difference between limited legal tender money और अनलिमिटेड लीगल टेंडर मनी। जैसे कि थोड़ा देर पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि लिमिटेड लीगल टेंडर मतलब जैसे कि कॉइन हो गया है ना, कॉइन्स बहुत लिमिटेड, लिमिटेड अमाउंट में हम लोग किसी को दे सकते हैं या ले सकते हैं, लेकिन पेपर मनी ये अनलिमिटेड अमाउंट में हम लोग किसी को भी ले सकते हैं और दे सकते हैं। Functions of regional rural bank, तो रीजनल रूरल बैंक का फंक्शंस बताओ, यानी कि आर आर बी का फंक्शन बताओ। तो ये क्या करता है, ये लोन और एडवांसेस देते हैं किनको, विलेजेस को, एक नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, यानी कि बहुत कम ब्याज पे जो है ना ये देता है, ताकि जो है ना प्राइवेट मनी लेंडर्स के द्वारा बचा जा सके।
दूसरा इसका फंक्शन है एंकरेज करता है ये रूरल सेविंग्स को और मोबिलाइज करता है उनके सेविंग को इन्वेस्टमेंट में, यानी कि लोगों का लोगों के ऊपर बढ़ावा देता है कि किस तरीके से लोग जो है ना पैसा जमा कर सके और उन्हीं पैसा का ये लोग क्या करते हैं, इन्वेस्ट कर देते हैं कहीं पे, ताकि इनको जो है ना एक अच्छा रिटर्न मिल सके। उसके बाद है how are the non banking financial institution different from banks. तो नॉन banking जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है वो बैंक से किस तरीके से अलग है। देखो नॉन banking फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के पास ना वो banking लाइसेंस नहीं होता है, तो ये लोग जो है ना चेक वगैरह एक्सेप्ट नहीं कर सकते, चेक से पैसा विड्रॉ वगैरह नहीं कर सकते। लेकिन बैंक के पास क्या banking लाइसेंस होता है, तो ये लोग चेक वगैरह से यहाँ से तुम आप लोग पैसा उठा सकते हो। यहाँ पे no scheme provides for covering the risk of depositor, यहाँ पे कोई भी रिस्क का कवरेज नहीं है, लेकिन यहाँ पे रिस्क का कवरेज होता है। Provisions of deposit insurance scheme covers the risk of depositor. उसके बाद लॉन्ग क्वेश्चन टाइप क्वेश्चन, तो लॉन्ग टाइप क्वेश्चन में आप लोगों को क्या मिलेगा, explain four merits of barter system. Barter systems के चार मेरिट्स बताओ, sorry not merits, demerits, actually it is demerits. तो चार डीमेरिट्स बताओ बटर सिस्टम का। तो सबसे पहला तो डबल कोइंसिडेंस जो मैंने थोड़ी देर पहले बताया, यानी कि आपके पास जो है वो किसी और को चाहिए और किसी और के पास जो है वो आपको चाहिए, तो दोनों आपस में एक्सचेंज कर सकते हैं, तो ही मतलब डबल कोइंसिडेंट हुआ। तो ये हो पाना बहुत मुश्किल होता था। दूसरा क्या, lack of common unit count, तो कॉमन यूनिट नहीं था, तो ये भी तुम्हारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम था। यहाँ पे all the commodities are valued in term of value of another commodity, यानी कि देखो अब एक ही, जैसे किसी के पास बकरी है, ठीक है, जैसे किसी के पास क्या है, गॉट है, और किसी के पास क्या है, काऊ है। अब ये काऊ जो है किसी के पास, वो गॉट को कितना गॉट देगा तो वो काऊ कितना काऊ लेगा, तो क्योंकि कॉमन वैल्यू तो है ही नहीं, कैसे मेजर कर पाएंगे, तो ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम राइज हो जाता था। उसके बाद है इनडिविजिबिलिटी ऑफ एक्सचेंजेबल कमोडिटीज़, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम एक और खड़ा हो जाता था, क्योंकि barter system does not work when the exchangeable commodities are indivisible in nature, ये बारे में इसके बारे में बताया गया। नंबर फोर, उसके बाद क्या बताया, difficult of storage and saving. तो यहाँ पे क्या था, बटर सिस्टम में स्टोरेज और सेविंग करना बहुत मुश्किल था, है ना। जैसे कि money है, money को हम लोग स्टोर कर सकते हैं, फ्यूचर में इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बटर सिस्टम में ये सब चीज़ नहीं था। आपको अगर किसी ने घी दे दिया या फिर शक्कर दे दिया, इस तरीके से कुछ चीज़ दे दिया, कोई वेजिटेबल्स दे दिया, आप कैसे स्टोर करोगे? तो ये भी एक बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता था। जैसे यहाँ पे दिया गया, जैसे मिल्क हो गया, फिश हो गया, एग हो गया, आप कैसे स्टोर करोगे, ठीक है, ये सब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम राइज करता था। उसके बाद करना है हम लोग को explain any four characteristics of money. Money के चार कैरेक्टरिस्टिक्स बताओ। बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स दिया, जैसे कि जनरली एक्सेप्टेबल, एक्सेप्टेबिलिटी है ना, हर कोई एक्सेप्ट करता है बिना हेजिटेशन से, ये तो मैंने आप लोगों को पहले बताया। फिर कॉग्निजेबिलिटी, यानी कि किसी आसानी से रिकॉग्नाइज किया जा सके, ड्यूरेबिलिटी, फिर जाके होमोजिनिटी, लिक्विडिटी, ट्रांसफरेबिलिटी है ना, डिविजिबिलिटी, स्टेबिलिटी। जैसे लिक्विडिटी का मतलब भी बताया था, जिसको आसानी से हम लोग क्या कर सकते हैं, कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं। ट्रांसफरेबिलिटी, ट्रांसफरेबिलिटी का मतलब क्या होता है, आसानी से हम लोग किसी को क्या कर सकते हैं, money ट्रांसफर कर सकते हैं, एक इंसान को दूसरे इंसान दे सकते हैं, जैसे कि क्रेडिट कार्ड है ना, बैंक डेबिट कार्ड, ये सब आजकल आजकल हम लोग इस्तेमाल करते ही करते हैं ना। इस फिर डिविजिबिलिटी, डिविजिबिलिटी का मतलब क्या होता है, जब हाई डिमिनिशन ऑफ नोट्स है, जैसे कि हज़ार रुपये का नोट है, पाँच सौ रुपये का नोट है, है ना, दो हज़ार का नोट तो बंद ही जिस तरीके के मतलब अब इन सारे बड़े नोट्स को हम लोग क्या कर सकते हैं, छोटे नोट्स में हम लोग क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। सौ रुपये के, पाँच सौ रुपये के, दो सौ रुपये के नोट में हम लोग क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये सब हमारे कुछ हो गए क्या, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मनी। फिर फंक्शंस ऑफ मनी, तो फंक्शंस ऑफ मनी में देखोगे ना तो प्राइमरी फंक्शन जिसमें मीडियम ऑफ एक्सचेंज आता है और मेजर ऑफ वैल्यू आता है। तो मीडियम ऑफ एक्सचेंज के बारे में ऊपर हमने बताया, मेजर ऑफ वैल्यू के बारे में बताया। सेकेंडरी फंक्शन में हमारा क्या आ जाएगा, स्टोर वैल्यू और स्टैंडर्ड डिफर्ड पेमेंट, ठीक है, ये चार हो गया। और एक है हमारा कंटिजेंट फंक्शन, कंटिजेंट फंक्शन भी है। तो आप लोगों को जो अच्छा लगता है आप लोग वो पढ़ लेना, वो बता देना, ठीक है। इन सब सारे पॉइंट्स के बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। एक ही चीज़ को हम लोग बार बार डिस्कस नहीं करेंगे, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। उसके बाद पूछा गया कि इस चेक मनी, तो चेक क्या मनी है, तो नहीं, चेक मनी नहीं है। चेक क्या प्रॉमिस टू पे है, और किसी भी कोई भी चीज़ अगर प्रॉमिस या फिर ऑर्डर टू पे होता है तो वो क्या होता है, मनी नहीं होता है, ठीक है। Cheque can not be divisible into smaller units, cheque को हम लोग छोटे यूनिट्स में डिस्कस मतलब डिवाइड नहीं कर सकते। Cheque does not possess cognizability, है ना, तो इस तरीके का चीज़ें नहीं है, इसलिए इसको हम लोग मनी नहीं कहते। Four problem associated with money, money के साथ जो है ना चार प्रॉब्लम्स बताओ। तो सबसे पहला प्रॉब्लम क्या है, loss of value. Loss of value का मतलब क्या है, वन ऑफ द मेन, देखो one of the main drawbacks of money is that it may brings about the instability in the country. जब देखो जब इन्फ्लेशन होगा, जब महंगाई बढ़ जाएगा तो वैल्यू जो है मनी का वैल्यू क्या होता है, वो गिर जाता है, है ना। तो इस तरीके से मनी का लॉस भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि नहीं होता है, ठीक है। दूसरा है हमारा concentration of wealth. Concentration of wealth का मतलब क्या है, कई बार क्या होता है बहुत सारे पैसे ना कुछ लोगों के हाथों में रहता है, यानी कि देखो हमारे इंडिया में मुकेश अंबानी के पास बहुत पैसा है, और भी बहुत सारे जैसे गौतम अडानी के पास बहुत सारा पैसा है, लेकिन ऐसे भी हज़ारों लोग हैं जिनके पास पैसा ही नहीं है। तो कुछ लोगों के पास जो ना पैसा बहुत सारा इकट्ठा हो जाता है। तीसरा हमारा leads of social evil. Social evil का मतलब क्या है, यहाँ पे समाज में सब कोई जो लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, है ना, इधर से उधर स्कैम कर रहे हैं, वो सब किसके लिए कर रहे हैं, पैसे के लिए कर रहे हैं, है ना। Bribery, corruption, misuse of money, power, politics, bank fraud, bank scam, ये सब क्यों हो रहा है, सब पैसे के वजह से ही तो हो रहा है। नेक्स्ट है हमारा ब्लैक मनी। ब्लैक मनी तो आप लोगों को पता ही है, यानी कि इलीगल तरीके से पैसे कमाना और उसको उसके ऊपर टैक्स ना देना को ही हम लोग क्या कहते हैं, ब्लैक मनी कहते हैं। उसके बाद है explain any four functions of central bank. Central bank के चार फंक्शंस, पांच फंक्शंस कुछ भी बता दो। तो सबसे पहला फंक्शन है इशू ऑफ करेंसी। जैसे कि वीडियो के स्टार्टिंग में ही मैंने बताया कि सेंट्रल बैंक का सबसे बड़ा फंक्शन क्या है, ये इशू करता है करेंसीज को, मोनोपोली, यानी कि कोई और नहीं कर सकता। जितने भी करेंसी नोट है, एक रुपये के नोट छोड़ के बाकी सारे करेंसी नोट जो है सेंट्रल बैंक ही इशू किया करता है। दूसरा है बैंकर टू गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के तरफ से वो एज ए बैंकर का काम करता है, ठीक है, जिसमें से वो supply of funds to the government, government को फंड्स चाहिए होता है तो सप्लाई कर देता है। फिर adviser to the government, government को एडवाइस करता है कि किस तरीके से इनकम टैक्स का पॉलिसी होना चाहिए, ट्रेड पॉलिसी कैसा होना चाहिए, टैक्सेशन पॉलिसी कैसा होना चाहिए, है ना। फिर agent of the government, government का एजेंट के हिसाब से भी ये काम करते हैं, बाय मेंटेनिंग, ये सब अकाउंट मेंटेन करते हैं income and expenditure of the government. तीसरा हमारा banker to bank. Banker to bank का मतलब जिस तरीके से हमारे लिए कमर्शियल बैंक है उसी तरीके से कमर्शियल बैंक के लिए भी आरबीआई जो ना बैंक ही है। जब हमें पैसा चाहिए तो हम कमर्शियल बैंक के पास जाते हैं, लेकिन कमर्शियल बैंक को अगर पैसा चाहिए तो वो कहाँ जाएगा, वो आरबीआई के पास जाएगा, ठीक है।
उसी तरीके से रेगुलेशन ऑफ क्रेडिट है ना, ये ऐसे क्लियरिंग एजेंट, ये सब सारे फंक्शंस हैं, प्रमोशनल रोल, मिसलिनियस फंक्शंस, तो ये सब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया या फिर सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का फंक्शंस है। उसके बाद है two functions of commercial bank. Commercial bank का दो फंक्शन बता दो, तो एक्सेप्ट करना है डिपॉजिट और एडवांस करना है लोन, क्रेडिट क्रिएशन, तो ये सब सारे पॉइंट्स है जो कि मैंने ऊपर आप लोगों को बता रखा है, ठीक है। उसके बाद आपको एक्सप्लेन करना है I D B I, R R B, NABARD और सिडबी, ये एकदम स्टार्टिंग मैंने समरी में जो बताया था वो है, ठीक है। इनके कुछ कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स डाला हुआ है, आप लोग अगर याद करना चाहो तो ये सब सारे छोटे छोटे पॉइंट्स जो है ना स्टेप वाइज याद कर सकते हो। फिर उसके बाद एडिशनल क्वेश्चन आ जाएगा जिसमें mcqs आ जाएगा। mcqs में आप लोगों को इस तरीके के mcqs पढ़ने हैं, ठीक है। जैसे कि which of the following type of money is known as the nervous money, nervous money तो ये हॉट मनी हमारा, ठीक है। Dash money is is the product of a an economic offence, economic offence तो ये ब्लैक मनी है ना, ब्लैक मनी। उसके बाद जैसे यहाँ पे in which year I D B I was establish, I D B I कब स्टेब्लिश हुआ था, तो 1964 में। 2014 के सेंसस के हिसाब से नंबर ऑफ आरआरबी कितने थे इंडिया में, तो 57। The first stage in the evolution of money is क्या, तो ये सबसे पहला क्या था, बटर सिस्टम ही था, ठीक है। Number five, the dash is the head of the all the bank, कौन है हेड, सेंट्रल बैंक, जिसको हम लोग आरबीआई कहते हैं ना, आरबीआई, ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। उसके बाद in which year was the Bank of Hindustan setup, Bank of Hindustan कब सेटअप हुआ था, 1770 में, याद रखना है सब डेट, ठीक है। The dash bank is use the term bank in place of monetary, तो ये कहाँ था, चलो ठीक है। तो इस तरीके के शॉर्ट क्वेश्चन जो है ना हमने यहाँ पे दे रखा है, साथ साथ आंसर भी है, आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। इसका लिंक जो है ना मैं आप लोगों को हो सके तो डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा या फिर Instagram पे दे दूंगा, Instagram का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस ये सब mcqs हो गए। अब जैसे ही ये सब सारे mcqs खत्म होते हैं आप लोगों को मिल जाएगा वेरी शॉर्ट क्वेश्चन। तो वेरी शॉर्ट क्वेश्चन इस तरीके के वेरी शॉर्ट क्वेश्चन भी आप लोगों को पढ़ने हैं। Which animal was probably used in the animal standard, animal कौन सा एनिमल इस्तेमाल होता था एक्सचेंज के लिए, ज़्यादातर गॉट इस्तेमाल होता था ना, यानी कि बकरी। मेटल मनी में बारे में पता, name the metal used as the money, तो गोल्ड और सिल्वर ज़्यादा इस्तेमाल होता था। Can credit card be considered as money, तो नो, क्रेडिट कार्ड मनी को हम लोग एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं। What is general acceptability, general acceptability क्या है, अनकंडीशनल एक्सेप्टेंस बाय एवरीवन, ठीक है। In which year was the Riksbank of Sweden establish, तो ये 1665 में। How is the rate of exchange determine in a free enterprise economy, तो by market forces of demand for and the supply for foreign currencies. What is the rate of exchange, rate of exchange क्या है, the rate, the rate at which domestic currency is exchange against the foreign currency, इसी को हम लोग कहते हैं क्या, रेट ऑफ एक्सचेंज। फिर छोटे छोटे क्वेश्चंस जिसमें डेट हो वो जरूर याद करना, जैसे कि यहाँ पे देखो, in which year was the R first R R B setup in India, also state how many, तो ये सबसे पहला था 5 आर आर बी और कब, 1995 में। नाबार्ड को कब स्टेब्लिश किया गया था, 1982 में। सिडबी का बिल कब पास किया गया था, 1989 में। सिडबी ऑपरेशन कब से हुआ, तो 1990 में।
ठीक है। फिर what is market central economy, market central economy का मतलब क्या है, है ना। ये सब सारे नाबार्ड का हेड ऑफिस कहाँ है, मुंबई में। तो इस तरीके के शॉर्ट क्वेश्चंस आप लोगों को पढ़ने हैं, ये सब सारे शॉर्ट क्वेश्चंस पढ़ लेना, मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा इसका लिंक। आई होप कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो लाइक्स कमेंट शेयर करना ना भूलें, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आगे कमेंट्स में ये बताना ना भूलिएगा कि आगे आपको किस टॉपिक या फिर किस सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो चाहिए, ताकि हमें वीडियो बनाने में आसानी हो। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।